आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। आज हम इस वीडियो में ctet july 2024 के लिए इंग्लिश के syllabus के ऊपर बातचीत करने वाले हैं कि आपको जो है इंग्लिश में क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इसके ऊपर हम बातचीत करेंगे। क्योंकि आप सभी लोगों को यह पता होनी चाहिए कि आपके जो ctet july 2024 में एग्जाम होने वाले हैं उसमें आपको syllabus क्या है, उसमें क्या प्रश्न पूछते हैं, कितने नंबर के क्या होते हैं, और सभी सारी जानकारी आपको होनी चाहिए। इससे पहले हमने आपको जो है आपका हिंदी और सीडीपी के जो है महत्वपूर्ण चैप्टरों और syllabus के ऊपर डिस्कस कर दिया है। आपको लिंक मिल जाएंगे, देख लीजिएगा, ग्रुप में भी शेयर कर दिया गया है, समझ गए। जरूरत पड़ने पर आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करा दिया जाएगा। मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपका जो है सीटेट के लिए जो है इंग्लिश में syllabus क्या है इसके बारे में समझ लीजिए। तो सबसे पहले यह जान लीजिए कि जो ये आपका लैंग्वेज टू पेपर होता है, समझ गए, लैंग्वेज टू होता है और आप जो है लैंग्वेज में कुछ भी ले सकते हैं, यानी हिंदी होता है। लैंग्वेज पेपर की हम बात कर ले तो हिंदी होता है, उर्दू होता है, आपका बांग्ला होता है, समझ गए, आपका इंग्लिश होता है, आपका इंग्लिश होता है और आपका जो है संस्कृत होता है। यानी कहने का मतलब है कि आप जो है लैंग्वेज पेपर में वन हो या टू हो, लैंग्वेज पेपर वन और लैंग्वेज पेपर टू होते हैं, तो आप जो है कोई भी ले सकते हैं। आपको लगता है कि अगर मेरा हिंदी बढ़िया है तो हम हिंदी ले लेंगे, यानी दो लेना पड़ता है। आप हिंदी लीजिए, नहीं तो इंग्लिश लीजिए, नहीं तो हिंदी लीजिए, नहीं तो आप संस्कृत लीजिए, बांग्ला लीजिए। तो मैं आपको बताना चाहूंगा ज्यादातर बच्चे जो है हिंदी इंग्लिश लेते हैं, नहीं तो कुछ बच्चे जो होते हैं आपके उर्दू भी लेते हैं और कुछ बच्चे जो है संस्कृत लेते हैं, समझ गया। ज्यादा हिंदी और उर्दू, ज्यादा बच्चे जो है आप लैंग्वेज पेपर में देखिएगा तो इंग्लिश और हिंदी ही रहता है। ये आपका लैंग्वेज पेपर है जिसमें आपका ये हिंदी, उर्दू, बांग्ला, इंग्लिश और संस्कृत होते हैं। एक दो ले, लेना होता है, तो दो में अधिकांश बच्चे हिंदी लेते हैं, हिंदी इजी पड़ता है, और इंग्लिश लेते हैं जिनका इंग्लिश ठीक है, जिनका संस्कृत ठीक है तो वो संस्कृत लेते हैं, समझ गए। Syllabus आपका सेम ही रहता है सबका, क्लियर ना। वही बातें मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो आपका अंग्रेजी है इसमें भी जो है आपका तीस नंबर का क्वेश्चन होता है, तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीस नंबर का होता है। इसमें अगर हम बात कर लेंगे तो इंग्लिश लैंग्वेज पेडागॉजी की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपके वही जैसे हिंदी में मैंने आपको बताया था कि आपके अनसीन पैसेज और अनसीन पोयम पूछेगा और ग्रामर से पूछेगा। तो ग्रामर में आपका जो है दो से तीन प्रश्न पूछेंगे। ये आपका अनसीन जो आपका पैसेज है इससे आपका छह प्रश्न पूछते हैं, और आपका अनसीन पोयम है तो इससे आपका जो है छह प्रश्न पूछते हैं। यानी ये तीनों मिलाकर इसको कह सकते हैं कि आपका जो पैसेज होता है, पैसेज यानी कि ऊपर दिया रहता है और नीचे आपको देखकर पढ़कर उसका उत्तर देना होता है। यहाँ से आपका जो है पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये आपका जो है कितने नंबर का होता है, तो पंद्रह नंबर का आपका प्रश्न होता है, समझ गए ना। तो ये आपका क्या होता है, ग्रामर होता है, अनसीन पैसेज और अनसीन पोयम, समझ गए, गद और पद जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। जो आपका हिंदी का syllabus है वही आपका इंग्लिश का syllabus है, क्लियर है। ये पंद्रह हो गया। अब हम बात करेंगे कि जो ये आपका पेडागॉजी होता है इसमें क्या पूछता है। अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि यह जो आपका पेडागॉजी है, समझ गए, यह जो पेडागॉजी है इसमें आपके जो है प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। पेडागॉजी की बात कर लेंगे तो इसमें दस से बारह चैप्टर आपको पढ़ना होता है। एक एक करके हम चैप्टर वाइज जान लेते हैं syllabus आपको। ये देखिएगा, पहला चैप्टर में आपको पढ़ना होता है लर्निंग एंड एक्विजिशन।
लर्निंग एंड एक्विजिशन कहने का मतलब है कि हम इंग्लिश को जो है सीखते कैसे हैं, अर्जन कैसे करते हैं, अधिगम कैसे करते हैं, उसके बारे में आपको पढ़ना है। दूसरे चैप्टर की बात करेंगे तो प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग, यानी कहने का मतलब है कि प्रिंसिपल क्या है, जो इंग्लिश भाषा है ना उसका प्रिंसिपल क्या है, उसका सिद्धांत क्या है, उसके बारे में आपको जानना और पढ़ना है। तीसरा आपका है लैंग्वेज स्किल। लैंग्वेज स्किल हमने आपको बताया था क्या होता है, एल एस आर और डब्ल्यू, ये चारों के बारे में आपको पढ़ना है, यानी लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग के बारे में आपको पढ़ना है इस चैप्टर में। अगला यहाँ पर है role of grammar in learning a language, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज सीखने में रोल क्या है ग्रामर का, यानी भूमिका क्या है ग्रामर का, यानी कोई भी हम भाषा सीखते हैं उसमें ग्रामर की भूमिका क्या होती है, हम इंग्लिश के संदर्भ में यहाँ जानेंगे, हिंदी में हिंदी के संदर्भ में जानेंगे, संस्कृत में संदर्भ, संस्कृत के संदर्भ में जानेंगे। ये आपका चैप्टर फोर है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये चैप्टर आपका फाइव नंबर जो है changes of teaching language in a diverse classroom, यानी कि changes of teaching language in a diverse classroom, यानी जहां भी आपका कक्षा में विविधता होगा वहां पर हम जो है चेंजिंग कैसे करेंगे अपने लैंग्वेज को इंग्लिश पढ़ाने के दौरान, समझ गए ना। अगला यहाँ पर है acquisition and comprehension and language skill, यानी कि हम जो है कैसे लैंग्वेज स्किल को जो है आकलन और मूल्यांकन करेंगे। जो हमारा लैंग्वेज स्किल होता है एल एस आर डब्ल्यू, इसका हम लोग जो है कैसे मूल्यांकन करेंगे, कैसे हम लोग जो है इवेल्युएशन करेंगे, कैसे हम इसका जो है कॉम्प्रहेंशन करेंगे, समझ गए ना। आकलन और मूल्यांकन हम कैसे करेंगे कि बालक में जो है लैंग्वेज स्किल जो है डेवलप हो रहा है, ये चीजें आपको इसमें पढ़ना है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं तो चैप्टर सेवन की बात करेंगे। ये देखिएगा चैप्टर हम यहाँ पर जो है सेवन की बात कर रहे हैं तो टीचिंग लर्निंग मटेरियल, यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल कहने का मतलब होता है कि टीएलएम के बारे में जानेंगे कि हमें जो है किसी भी विषय के बारे में पढ़ाने के दौरान टीएलएम हमारा कैसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, समझ गए। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे चैप्टर एट की, तो रिमेडिकल टीचिंग क्या होता है, रिमेडियल जो आपका टीचिंग होता है ये क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे, उपचारात्मक शिक्षण, समझ गए ना। अगला देखिएगा नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, यानी कि ये जो आपका है एनसीएफ 2005 को जानेंगे कि आखिर इंग्लिश को लेकर क्या कहा गया है। और वहीं पर हम लोग जो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020, यानी कि जो आपका एनईपी जो आपका 2020 है, इसमें आपको जो है इंग्लिश को लेकर क्या कहा गया है, इंग्लिश के संदर्भ में जो है हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जो है आपका 10 चैप्टर 15 प्रश्न आपका पेडागॉजी से और अनसीन पोयम और अनसीन पैसेज और ग्रामर से मिलाकर आपका 15 प्रश्न। तो ये आपका जो है ctet july 2024 के लिए इंग्लिश का syllabus है जो मैंने आपको बता दिया। एक एक करके हम चैप्टर वाइज आपको पढ़ाएंगे। तो आशा करते हैं कि आपको मेरी बातें समझ में आएगी। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी लोगों से निवेदन है, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। बहुत जल्द आपका जो है क्लास स्टार्ट होने वाला है। Take care, okay.